आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Physics, Chemistry, Biology डाउट्स का सपाया बस अपना फोन उठाओ, Question की फोटो कीचो Crop करो और तुरंथ Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ तो सवाल यहाँ पर कहा रहा है Competition for Light, Nutrients and Space is most severe between यानि कि जो हमारा Competition होता है किस चीज के लिए हमारी Light के लिए Nutrients के लिए और Space के लिए वो सबसे ज़्यादा घाता यानि कि सबसे ज़्यादा severe कहां पे होता है हमें उसी के बारे में बात करनी है अब मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर Competition Competition किसी भी चीज के लिए हो सकता है यानि कि कोई भी हमारे दो Organisms हैं तो किसी भी चीज के लिए जहां पर हमारे क्या दे रखा Light, Nutrient and Space यानि कि अगर दो Organism हमारे Light, Nutrient and Space के लिए लड़ रहे हैं एक दूसरे से कि मेरको वो चाहिए जादा मातरा में चाहिए जैसे कोई भी प्लांट हो सकता है किसी एक प्लांट को Nutrients जादा चाहिए होते हैं तो दूसरे प्लांट उसको नहीं मिल पाते हैं तो इसलिए जो competition होता है यह हमारे दो Organisms के बीच में तो हमें बात करनी है जो यह competition चल रहा होता है आकिरकार यह किस के बीच में हमें सबसे जादा देखने को मिलता है बात करों अगर competition के बीच में तो हमारा competition जो हो सकता है वो भी किसी दो प्रकार का हो सकता है अब दो प्रकार का किस प्रकार से हो सकता है एक हो सकता है हमारा Intraspecific यानि कि एक ही species के बीच में intra-specific और एक हो सकता है inter-specific तो inter-specific क्या होता है यह होता है हमारा दो species के बीच में और यह intra-specific क्या होता है within two organisms of same species हाँ जी इसमें species same रहती है लेकिन उसके दो organisms की बात चल रही है for example बता रहा हो यहाँ पर हमारे दो plant हैं दो plant कुन-कुन से हैं दोनों हमारे rose के plant हैं वो एक साथ रह रहे हैं तो उनके बीच में अगर competition हो रहा है तो उसको मैं बोलूँ है intra-specific और intra-specific में अगर rose का plant है उसको मैं compare कर रहा हूँ किस के साथ marigold के flower के साथ यानि कि plant के साथ तो यह हो जाता है हमारा intra-specific यानि कि दो species के बीच में हो रहा है यह difference मैंने competition के बारे बताया अब हम से क्या बूच रहा है यहाँ पर सबसे ज़्यादा कहा होता है तो बता देता हूँ जो सबसे ज़्यादा competition होता है वो हमें intra-specific में देखने को मिलता है यानि कि जो same species के होते है अब आप पूचेंगे ऐसा क्यूँ बात बता देता हूँ यहाँ पर जो होता है जैसे रोज और रोज है मैंने example बताया दोनों की जो demands है वो दोनों की same ही रहेंगी यानि कि अगर एक को दो nutrients चाहिए है दो nutrients चाहिए है इसलिए जो competition का level है वो यहाँ पर कम हो जाता है तो सबसे ज़्यादा competition कहाँ देखने को मिल रहा है वो intra specific में देखने को मिल रहा है intra specific में भी कब अब अगर हमारी दो organisms जो है वो different different place के उपर है तो उनका जो competition है वो तो कम ही हो जाएगा बाट एक ही area के अंदर ये दोनों एक साथ रह रहे है तो यहाँ पर जो हमारे nutrients है उन दोनों के बीच में competition होगा कि उनको कौन लेगा तो competition कब बढ़ गया जब हमारे same organisms एक ही species के एक ही area में हमें देखने को मिल रहे है तो ऐसा को example हमें देखने को मिल रहा है से हमारा competition जो है इस condition में सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है तो option B is the right answer Thank you Class 11-12 से लेके नीट के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने डाप